नमस्कार विद्यार्थियों, मैं B S Rajawat <clears throat> Mission Gyan के CET ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, CET का एग्ज़ाम चूँकि पाँच सात दिन बाद में आपका हो रहा है, सात और आठ जनवरी को हो रहा है, तो इसमें जो हमारे राजस्थान की आर्थिक समीक्षा है 2021-22 है वो अप्लाई होगी। तो राजस्थान की आर्थिक समीक्षा 2021-22 से जुड़े हुए जो प्रश्नों का संकलन है वो मैं आपके सामने लेकर के उपस्थित हुआ हूं कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं आर्थिक समीक्षा के हैं जो आपके पूछे जा सकते हैं। तो देखिएगा, प्रश्न संख्या एक है कि राजस्थान की आर्थिक समीक्षा किसके द्वारा जारी की जाती है। तो बेटा वो राजस्थान की आर्थिक समीक्षा है ये आर्थिक और सांख्यिकी निदेशालय के द्वारा जारी की जाती है। राजस्थान की आर्थिक समीक्षा है ये आर्थिक और सांख्यिकी निदेशालय के द्वारा जारी की जाती है। और राजस्थान का आर्थिक और सांख्यिकी निदेशालय है वो जयपुर में है, जिसकी स्थापना 1956 में हुई थी। तो ध्यान रखना, राजस्थान की राज्य आय के आंकड़े हैं वो भी आर्थिक और सांख्यिकी निदेशालय जारी करता है, और राजस्थान की आर्थिक समीक्षा है वो भी आर्थिक और सांख्यिकी निदेशालय जयपुर के द्वारा ही जारी किए जाते हैं, जिसकी स्थापना 1956 में हुई थी। दूसरा प्रश्न है, 2020-21 में स्थिर मूल्यों पर राजस्थान की प्रति व्यक्ति आय कितनी रही है? तो 2020-21 में राजस्थान की प्रति व्यक्ति आय स्थिर मूल्य पर रही है वो रही है चौहत्तर हजार नौ रुपए। 2020-21 में राजस्थान की प्रति व्यक्ति आय स्थिर मूल्यों पे बेटा वो जो रही है वो रही है चौहत्तर हजार नौ रुपए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा वो होगा ए। नेक्स्ट है, राजस्थान में मुद्रास्फीति के थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष क्या है? बेटा मुद्रास्फीति डब्ल्यूपीआई पे मुद्रास्फीति पूछ रहा है, होलसेल प्राइस इंडेक्स पे। अगर बात करें कि राजस्थान में इसका बेस ईयर क्या है, तो राजस्थान में इसका बेस ईयर है उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार। और भारत में अगर इसका बेस पूछ, भारत में इसका बेस ईयर पूछता है तो भारत में इसका बेस ईयर है दो हजार ग्यारह बारह। जो कि हमारे इसे राजस्थान पूछा गया है तो राजस्थान में इसका आधार वर्ष है वो बेटा उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा बी। नेक्स्ट, प्रश्न संख्या चार, 2021-22 में राजस्थान में कुल खाद्यान्न उत्पादन कितना रहा है? ये बेटा एएसओ का जो एग्जाम हुआ था जिसका आज फाइनल रिजल्ट आया है, उसमें ये प्रश्न पूछा गया था कि 2020-21 में राजस्थान में खाद्यान्नों का कुल उत्पादन का अनुमान क्या है। तो बेटा जी ध्यान रखना दोनों चीजें, खाद्यान्न आप देखें, खाद्यान्न उत्पादन, तो दोनों डाटा आपको पता होना चाहिए। अगर पूछता है कि 2020-21 में उत्पादन कितना हुआ, तो उत्पादन हुआ था 269.09 लाख मैट्रिक टन, ये तो उत्पादन हुआ है। और 2021-22 में जो अनुमान लगाया गया वो लगाया गया बेटा 225.20 लाख मैट्रिक टन, 225.20 लाख मैट्रिक टन। अब तो 225.20 लाख मैट्रिक टन, उत्तर कौन सा हो गया? सी। और ये प्रश्न मैंने कहा कि एएसओ के एग्जाम में इस प्रश्न को पूछा गया था। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या चार, दिसंबर 2021 तक, ये वीडियो के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। दिसंबर 2021 तक राजस्थान की कुल ऊर्जा उत्पादन क्षमता कितनी रही है? तो बेटा राजस्थान की कुल ऊर्जा उत्पादन क्षमता है वो 23,321 मेगावाट रही है। दिसंबर 2021 तक राजस्थान की ऊर्जा उत्पादन करने की क्षमता कितनी रही है? तो 2000 दिसंबर 2021 तक हमारे राजस्थान की कुल ऊर्जा उत्पादन क्षमता जो रही है वो 23,321 मेगावाट रही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 6, प्रश्न संख्या 6 है कि राजस्थान में कुल मिलाकर कितने प्रकार के खनिजों का स्टॉक है? तो बेटा वो राजस्थान की आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार आप देखें तो राजस्थान में कुल मिलाकर के स्टॉक हैं वो तो हैं बयासी प्रकार के खनिजों का। स्टॉक कितने प्रकार के खनिजों का? बयासी प्रकार के खनिजों का स्टॉक है। और जिनमें से बात करें कि खनन कितने प्रकार का हो रहा है तो खनन हो रहा वो हो रहा बेटा सत्तावन प्रकार का। दोनों चीजें ध्यान रखना कि राजस्थान में कितने प्रकार के खनिजों का स्टॉक है, तो स्टॉक तो बयासी प्रकार का है, और पूछता कि खनन कितने प्रकार का हो रहा है तो खनन बेटा सत्तावन प्रकार के खनिजों का खनन हो रहा है। तो देखिएगा राजस्थान में कुल मिलाकर कितने प्रकार के खनिजों का स्टॉक है, बयासी प्रकार के खनिजों का स्टॉक राजस्थान में है, जिनमें से सत्तावन प्रकार के खनिजों खनिजों का खनन है वो हो रहा है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या सात, भारत की कुल जीडीपी में राजस्थान राज्य की हिस्सेदारी कितनी रही है? 2021-22 की समीक्षा के अनुसार ये बातें हैं। तो बेटा भारत की कुल जीडीपी में राजस्थान की जो हिस्सेदारी रही है वो रही है 5.15 प्रतिशत। तो इसका सही उत्तर कौन सा हो गया? इसका सही उत्तर हो गया वो हो गया सी। नेक्स्ट प्रश्न संख्या आठ देखिएगा। दो हजार दो हजार इक्कीस बाईस में, दो हजार इक्कीस बाईस में राजस्थान में कार्य भागीदारी की दर कितनी रही है? राजस्थान में कार्य भागीदारी की दर, ये पिछले आरएस में पूछा हुआ प्रश्न है, राजस्थान की कार्य भागीदारी दर, ये आरएस में पूछा हुआ है। तो ध्यान रखना, भारत में तो कार्य भागीदार है वो उनतालीस पॉइंट आठ है, ये तो भारत की है। और राजस्थान में कार्य भागीदार दर पूछता है तो राजस्थान में कार्य भागीदार हैं वो बेटा तैंतालीस पॉइंट छः प्रतिशत है, तैंतालीस पॉइंट छः प्रतिशत है। तो देखिए उत्तर कौन सा हो गया ए। नेक्स्ट प्रश्न संख्या नौ, 2021-22 की आर्थिक समीक्षा के अनुसार राजस्थान का सड़क घनत्व कितना है? कि राजस्थान का जो सड़क घनत्व है वो कितना है? तो बेटा राजस्थान का सड़क घनत्व है 79.76 किलोमीटर। ध्यान रखना 2021-22 की आर्थिक समीक्षा के अनुसार राजस्थान का बेटा जी पूछा जाता है सड़क घनत्व, तो राजस्थान का सड़क घनत्व जो रहा है 79.76 किलोमीटर है, वो सड़क घनत्व रहा है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 10। प्रश्न संख्या 10, भारत का कितना प्रतिशत खनिज तेल भंडार राजस्थान में है? इस टाइप का प्रश्न वीडियो में पूछा था, वीडियो प्री में पूछा था। अब बेटा जब वीडियो प्री हुआ था तब आर्थिक समीक्षा थी 2020-21 और उसमें बताया था 22 परसेंट, और अब आ गई 21-22 की समीक्षा और इसमें कितना बताया 20 परसेंट। तो ये प्रश्न पूछा हुआ 22 परसेंट वाला प्रश्न वीडियो के एग्जाम में पूछा था। चूंकि नई समीक्षा 21-22 आ गई और 21-22 की समीक्षा में 20 परसेंट बताया है, तो भारत का कितना प्रतिशत खनिज तेल भंडार राजस्थान में है? तो बेटा भारत का 20 प्रतिशत खनिज तेल भंडार है वो राजस्थान में है। भारत का 20 प्रतिशत जो खनिज तेल है इसका भंडार है वो राजस्थान राज्य में है। नेक्स्ट, राजस्थान में सौर ऊर्जा की उत्पादन क्षमता कितनी है? तो राजस्थान में सौर ऊर्जा की उत्पादन क्षमता अभी है वो है 142 गीगावाट। ध्यान रखना, सौर ऊर्जा के उत्पादन में देश में राजस्थान राज्य का प्रथम स्थान है।
सौर ऊर्जा के उत्पादन में भारत में राजस्थान राज्य का प्रथम स्थान है। और बेटा जी ध्यान रखना, वर्तमान समय में राजस्थान में सौर ऊर्जा की उत्पादन करने की क्षमता है वो 142 गीगावाट है। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा आप, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना कब से प्रारंभ की गई है? मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना 1 मई 2021 से प्रारंभ हुई है। ध्यान रखना, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना 1 मई 2021 से प्रारंभ हुई है। अशोक गहलोत जी ने यह प्रारंभ की है। अशोक गहलोत ने यह प्रारंभ की है। बेटा वो ध्यान रखना, <clears throat> ये जो योजना है जब ये 1 मई 2021 को प्रारंभ की गई तो इसमें 5 लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमे का प्रावधान इसमें किया गया था। और अब 1 मई 2022 से इसमें पहले बात तो स्वास्थ्य बीमा जो कि पहले 5 लाख था उसको बढ़ा के 10 लाख कर दिया गया है और 10 लाख के स्वास्थ्य बीमा के साथ साथ 5 लाख रुपए के दुर्घटना बीमे का प्रावधान है वो भी 1 मई 2022 से कर दिया गया है। तो बेटा जी इसका उत्तर कौन सा होगा? सी। नेक्स्ट, ये प्रश्न अभी सेकंड ग्रेड टीचर्स में पूछा था, जस्ट सेकंड ग्रेड टीचर्स में प्रश्न पूछा, मुख्यमंत्री अनुप्रीति योजना का संबंध किससे है? मुख्यमंत्री अनुप्रीति योजना का संबंध है प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए निःशुल्क कोचिंग। प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए निःशुल्क कोचिंग से संबंधित जो योजना है वो मुख्यमंत्री अनुप्रीति योजना है। और इस योजना के अंतर्गत प्रतिवर्ष 15,000 विद्यार्थियों को निःशुल्क में कोचिंग उपलब्ध करवाने का प्रावधान है वो इस योजना के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट, जन आधार योजना की घोषणा कब की गई थी? ये जस्ट पिछला आरएस जो आया, आरएस का एग्जाम था उसमें ये प्रश्न पूछा था। बेटा पहले तो हमारे राजस्थान में क्या थी? पहले तो थी भामाशाह योजना। भामाशाह योजना, भामाशाह योजना भी दो चरणों में थी। इसका पहला चरण था वो तो था 1 अप्रैल 2008, 1 अप्रैल 2008 और इसका दूसरा चरण था 15 अगस्त 2014, 15 अगस्त 2014 है इसका दूसरा चरण था। ये योजना प्रारंभ की थी वो की थी वसुंधरा राजे ने।
वसुंधरा राजे ने ये योजना प्रारंभ की थी। <clears throat> अब ध्यान रखना, भामाशाह की जगह कौन सी योजना हो गई? जन आधार योजना हो गई। जन आधार योजना की अगर घोषणा पूछे तो घोषणा हुई थी 18 दिसंबर 2019 और इसको पूछता है कि इसको प्रभावी कब से किया है, तो प्रभावी किया 1 अप्रैल 2020 से। 1 अप्रैल 2020 से इसको प्रभावी किया गया है। और मेरे बच्चों यही प्रश्न पूछा गया कि जन आधार योजना घोषणा घोषित कब की गई, तो 18 दिसंबर 2019 इसका सही उत्तर होगा। और ये आरएस प्रीलिम्स में, इसी वाले आरएस प्रीलिम्स में ये प्रश्न है पूछा गया था, तो उत्तर कौन सा हो गया? बी। नेक्स्ट प्रश्न आप देखिएगा, प्रश्न संख्या 15, भारत की कितने प्रतिशत ग्वार है वो राजस्थान में उत्पादित होती है? तो बेटा भारत की 78.62% ग्वार का उत्पादन है वो राजस्थान में होता है, ध्यान रखना। <clears throat> बेटा बाजरा, सरसों, ग्वार, चना, इसबगोल, इनके उत्पादन में आप देखें तो इनके उत्पादन में भारत में राजस्थान राज्य का प्रथम स्थान है। भारत में राजस्थान का कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान है। बाजरा, सरसों, ग्वार, चना और इसबगोल, इनके उत्पादन में आप देखें तो इनके उत्पादन में भारत में राजस्थान राज्य का कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान है। एक बार किसी एग्जाम्स में प्रश्न दिया गया कि राजस्थान को सरसों का राज्य क्यों कहा जाता है, तो राजस्थान को सरसों का राज्य इसलिए कहा जाता है क्योंकि सरसों के उत्पादन में आप देखें तो सरसों के उत्पादन में भारत में राजस्थान राज्य का पहला स्थान है। तो बेटा जी अब यहाँ ग्वार पूछी है कि ग्वार कितने परसेंट, तो 78.62% ग्वार का उत्पादन है वो हमारे राजस्थान में होता है। नेक्स्ट आप देखें, ये प्रश्न भी कई एग्जाम्स में पूछा हुआ है, संगणक के एग्जाम में भी इसको पूछा था। बेटा प्रश्न यह है कि 2015-16 की कृषि गणना के अनुसार राजस्थान में जोतों का औसत आकार क्या है? जोत कहते हैं खेत को, तो ध्यान रखना राजस्थान में जोतों का औसत आकार है वो 2.73 हेक्टेयर है। <clears throat> ध्यान रखें, जोत जोत बेटा वो पांच प्रकार की होती है, सीमांत जोत, लघु जोत, लघु मध्यम जोत, मध्यम जोत और वृहद जोत।
और 2015-16 की कृषि गणना के अनुसार आप देखते हैं तो हमारे राजस्थान में जोतों का औसत आकार है वो दो पॉइंट तिहत्तर हेक्टेयर रहा है जोत। और जोतों का एवरेज आकार देखें, अगर भारत की बात करें तो भारत में जोतों का औसत आकार है वो एक पॉइंट पंद्रह हेक्टेयर है। और राजस्थान में बात करूं तो राजस्थान में जोतों का औसत आकार है वो दो पॉइंट तिहत्तर हेक्टेयर है। तो उत्तर कौन सा होगा बेटा? यहाँ बी उत्तर होगा। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या सत्रह, 2015-16 की कृषि गणना के अनुसार राजस्थान में प्रचलित महिला जोतों की संख्या कितनी रही है? ये प्रश्न भी पूछा हुआ है। यानी राजस्थान में जो कुल जोते हैं उनमें से महिला जोतों की संख्या कितनी है? तो महिला जोतों की संख्या सात पॉइंट सात पॉइंट पिचहत्तर लाख है। ध्यान रखना, राजस्थान में सात पॉइंट पिचहत्तर लाख खेत है, वो किसके नाम है? महिलाओं के नाम है। यानी देखिए प्रचलित महिला जोतों की संख्या, इसका मतलब ऐसे खेत जो महिलाओं के नाम रजिस्टर्ड है तो उनकी संख्या है सात पॉइंट पिचहत्तर लाख आर्थिक समीक्षा दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार। <clears throat> फिर आप देखें प्रश्न संख्या अठारह, प्रधानमंत्री कुसुम योजना राजस्थान में कहां से प्रारंभ की गई? ये प्रश्न भी आरएस प्रीलिम्स में पूछा हुआ है, पिछले जस्ट पिछले आरएस प्रीलिम्स का प्रश्न है ये कि प्रधानमंत्री कुसुम योजना है, इसकी शुरुआत राजस्थान में कहां से की गई थी? तो इसकी गांव भालोजी जयपुर, भालोजी ये गांव है, भालोजी जयपुर जिले में है। तो भालोजी जयपुर से प्रधानमंत्री कुसुम योजना है वो प्रारंभ की गई है। प्रधानमंत्री कुसुम योजना है, इसका संबंध किससे है? प्रधानमंत्री कुसुम योजना का संबंध है कृषि क्षेत्र में सौर ऊर्जा संयंत्रों से है। सौर ऊर्जा संयंत्र, कृषि क्षेत्रों में सौर ऊर्जा संयंत्रों की स्थापना से संबंधित जो योजना है वो प्रधानमंत्री कुसुम योजना है। बेटा वो ध्यान रखना, प्रधानमंत्री कुसुम योजना है, इसमें प्रावधान ये है, प्रधानमंत्री कुसुम योजना दो हज़ार उन्नीस से प्रारंभ हुई है, दो हज़ार उन्नीस से ये योजना प्रारंभ हुई है, केंद्र सरकार की योजना है। इसमें ये कहा जा रहा है कि किसान के पास में ऐसी कोई जमीन है जो कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है, बंजर है, तो किसान अपने उस खेत में सौर ऊर्जा प्लांट लगा ले, और जो सौर ऊर्जा प्लांट लगाएगा उसकी जो लागत आएगी उसका 30% है वो तो अनुदान के रूप में सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, 30% अनुदान के रूप में स्टेट गवर्नमेंट देगी, स्टेट गवर्नमेंट देगी, 30% है वो किसान को ऋण के रूप में उपलब्ध करवाया जाएगा और बाकी बचा हुआ 10% है वो किसान को देना पड़ेगा। कितना? केवल 10% है वो किसान को देना है। अब बेटा जी क्या करेंगे, किसान अपने खेत में सौर ऊर्जा प्लांट लगाएगा, उसमें बिजली का उत्पादन होगा और उस बिजली को खरीदेगी कौन? लगभग 3 रुपये यूनिट पे सरकार खरीदेगी, सरकार वो बिजली खरीदेगी और उससे जो किसान का पैसा बन रहा है उससे तो ये जो ऋण है इसकी किस्त चुकती रहेगी। अगर मान लीजिए आपकी जो किस्त आ रही है उसकी अपेक्षा बिजली का जो उत्पादन ज़्यादा हो रहा है तो बची हुई राशि है वो आपके खाते में ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो ये है बेटा प्रधानमंत्री कुसुम योजना जो आर एस प्रीलिम्स में पूछी हुई है कि कहाँ से प्रारंभ हुई, ये भालोजी गांव जयपुर से ये योजना प्रारंभ की गई है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या देखें कि भारत की कितने प्रतिशत ऊन का उत्पादन है वो राजस्थान में होता है। बेटा ऊन के उत्पादन में भारत में राजस्थान राज्य का पहला स्थान है। ऊन के उत्पादन में भारत में राजस्थान राज्य का पहला स्थान है। और आपको पता है भारत की सैंतीस पॉइंट चौवालीस प्रतिशत ऊन का उत्पादन कहाँ होता है? राजस्थान में होता है। तो पहले बात तो राजस्थान का स्थान कौन सा है? राजस्थान का प्रथम स्थान है ऊन के उत्पादन में भारत में राजस्थान राज्य का प्रथम स्थान है। भारत की सैंतीस पॉइंट चौवालीस प्रतिशत ऊन का उत्पादन कहाँ होता है? राजस्थान में होता है। राजस्थान में ध्यान रखना भेड़ों की सर्वाधिक संख्या है वो तो किस जिले में है? बाड़मेर में। ये फर्स्ट ग्रेड में आया था इस बार, फर्स्ट ग्रेड जो जीके का पेपर था उसमें ये प्रश्न दिया था। राजस्थान में भेड़ों की सर्वाधिक संख्या वो बाड़मेर में है। राजस्थान में एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी है वो कहाँ है? बीकानेर में है। और बेटा राजस्थान में ऊन का सर्वाधिक उत्पादन जिस जिले में होता है वो जोधपुर जिला है। राजस्थान में ऊन का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला है वो कौन सा है? जोधपुर है। अगला प्रश्न अपन देखते हैं, प्रश्न संख्या 20।
2020-21 में राजस्थान के निर्यातों में सर्वाधिक योगदान किस मद का रहा है? यानी राजस्थान ने जो निर्यात किया उसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है वो किस मद का रहा है? तो बेटा अभियांत अभियांत्रिकी। अभियांत्रिकी का मतलब है इंजीनियरिंग का जो सामान है, इसका राजस्थान ने सबसे ज़्यादा निर्यात है वो 2020-21 के दौरान किया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा वो होगा ए। नेक्स्ट आप देखिएगा पचपदरा बाड़मेर, ये बाड़मेर है। पचपदरा बाड़मेर में स्थापित हो रही रिफाइनरी में एचपीसीएल और राजस्थान सरकार की हिस्सेदारी कितनी है? तो पचपदरा बाड़मेर में जो रिफाइनरी स्थापित हो रही है उसमें बेटा एचपीसीएल है, इसकी हिस्सेदारी है वो तो चौहत्तर परसेंट है और राजस्थान सरकार की हिस्सेदारी है वो छब्बीस परसेंट है। तो इसमें एचपीसीएल और राजस्थान सरकार की हिस्सेदारी है वो चौहत्तर अनुपात छब्बीस है। चौहत्तर प्रतिशत हिस्सेदारी है वो एचपीसीएल की है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की है, और बेटा छब्बीस प्रतिशत हिस्सेदारी है वो हमारी राजस्थान सरकार की है। अगला प्रश्न आप देखिए, ये प्रश्न भी बेटा एएसओ के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है कि भारत के कुल रेल मार्गों का राजस्थान में कितना प्रतिशत है? यानी भारत का जो टोटल रेल मार्ग है उसमें राजस्थान में कितना है? तो राजस्थान में बेटा जी आठ पॉइंट तिरासी प्रतिशत है, आठ पॉइंट तिरासी प्रतिशत है। नेक्स्ट आप प्रश्न देखिएगा, राजस्थान में इंदिरा रसोई योजना कब से प्रारंभ की गई है? इंदिरा रसोई योजना बेटा कब से प्रारंभ हुई है? 20 अगस्त 2020 से इंदिरा रसोई योजना प्रारंभ की गई है। और इंदिरा रसोई योजना प्रारंभ किसने की? अशोक गहलोत जी ने। अशोक गहलोत जी ने ये योजना प्रारंभ की है। इस योजना का स्लोगन क्या है? इस योजना का स्लोगन है कोई भूखा ना सोए। इस योजना का स्लोगन है कोई भूखा ना सोए, ये तो इस योजना का स्लोगन है। इस योजना में आठ रुपये प्रति थाली पर भोजन उपलब्ध करवाने का प्रावधान है। हाँ, सम्मानपूर्ण भोजन उपलब्ध करवाने का प्रावधान है। थाली की कीमत है वो पच्चीस रुपये है, पर खाने वाले व्यक्ति से <coughs> आठ रुपये प्रति थाली लिया जाता है और सत्रह रुपये अनुदान के रूप में राज्य सरकार के द्वारा वहन किया जाता है। दोस्तों तो देखिए, और ये इंदिरा रसोई योजना किस योजना की जगह आई है आपको पता ही है, ये अन्नपूर्णा रसोई योजना के स्थान पर इंदिरा रसोई योजना है वो लाई गई है, जिसमें आठ रुपये में भोजन उपलब्ध करवाया जाता है, जिसमें आपको सौ ग्राम सब्जी, सौ ग्राम दाल, ढाई सौ ग्राम चपाती और आ, उसके साथ में अचार है वो दिए जाने का प्रावधान है। अगला प्रश्न आप देखिएगा, प्रश्न संख्या चौबीस।
देखिए प्रश्न है कि 2020-21 में राजस्थान का राजकोषीय घाटा, राजस्थान का राजकोषीय घाटा जीडीपी का कितना प्रतिशत रहा है, कि कितना प्रतिशत राजकोषीय घाटा है वो 2020-21 में जीडीपी का राजस्थान के बजट में रहा है। तो बेटा जी 5.86% का घाटा है वो राजकोषीय घाटा रहा है। जीडीपी का 5.86% है वो राजकोषीय घाटा दर्ज किया गया है। फिर है राजस्थान सरकार की वर्तमान पारिस्थितिकीय पर्यटन नीति, पर्यटन नीति ये अभी जो सेकंड ग्रेड टीचर्स का एग्जाम हुआ, सेकंड ग्रेड टीचर्स, इसमें ये प्रश्न पूछा है कि राजस्थान सरकार की वर्तमान जो पारिस्थितिकीय पर्यटन नीति वो कब की है। तो बेटा राजस्थान सरकार की वर्तमान पारिस्थितिकी पर्यटन नीति जुलाई 2021 की है, ध्यान रखना। बेटा राजस्थान में पर्यटन नीतियां तो चार बार घोषित हुई है। बात करें पर्यटन नीतियों की तो पर्यटन नीतियां तो आज तक चार बार है। पहली 2001, दूसरी 2007, तीसरी 2015 और चौथी 2020। ये तो पर्यटन नीतियां हैं। और पारिस्थितिकीय पर्यटन नीति आप देखें तो पारिस्थितिकीय पर्यटन नीति राजस्थान में आज तक केवल दो ही बार घोषित हुई है, पहली 2010 में और दूसरी 2021 में। और ये वर्तमान वाली पूछा है तो वर्तमान वाली है वो है जुलाई 2021। ये प्रश्न अभी जो सेकंड ग्रेड टीचर्स का एग्जाम हुआ था इसमें पूछा गया है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 26, 2021-22 में राजस्थान की प्रति व्यक्ति आय, 2021-22 में राजस्थान की प्रति व्यक्ति आय स्थिर मूल्यों पर कितनी अनुमानित है, यानी 2021-22 में, तो 2021-22 में जो अनुमानित है वो है एक लाख पंद्रह हजार नौ सौ तैंतीस रुपये, एक लाख पंद्रह हजार नौ सौ तैंतीस रुपये हैं वो अनुमानित है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 27, 2021-22 में राजस्थान की जीडीपी में सेवा क्षेत्र का योगदान कितना रहा है। आपको पता है जीडीपी में चाहे भारत की जीडीपी पूछे चाहे राजस्थान की जीडीपी पूछे, सर्वाधिक योगदान है वो बेटा जी कौन से क्षेत्र का है, सर्वाधिक योगदान है वो आ, सेवा क्षेत्र का ही है। और राजस्थान की जीडीपी में आप देखें तो देखिए जीडीपी में भारत राजस्थान दोनों का ही बता दूं, अगर भारत का पूछता है तो भारत की जीडीपी में सेवा क्षेत्र का योगदान है तिरपन पॉइंट जीरो चार परसेंट। और राजस्थान की बात करें तो राजस्थान की जीडीपी में सेवा क्षेत्र का योगदान है वो पैंतालीस पॉइंट दस प्रतिशत है। तो देखिएगा पैंतालीस पॉइंट दस प्रतिशत, उत्तर कौन सा होगा, बी। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 28, राजस्थान में मुख्यमंत्री युवा संबल योजना कब से प्रारंभ की गई है? तो मुख्यमंत्री युवा संबल योजना है ये बेटा 1 फरवरी 2019 से प्रारंभ हुई है, ध्यान रखना। पहले बात तो मुख्यमंत्री युवा संबल योजना इसका संबंध है वो है बेरोजगारी भत्ते से, बेरोजगारी भत्ता से इसका संबंध है, पहली बात। नंबर दो, ध्यान रखना ये राजस्थान सरकार की योजना है, प्रारंभ हुई 1 फरवरी 2019 से और प्रारंभ किसने की है? अशोक गहलोत ने। इस योजना के अंतर्गत वर्तमान समय में जो बेरोजगारी भत्ता दिया जाता है वो आ, पुरुषों के लिए तो है चार हज़ार रुपये प्रति माह और महिलाओं के लिए हैं वो है साढ़े चार हज़ार रुपये प्रति माह बेरोजगारी भत्ता दिए जाने का प्रावधान इस योजना के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या उनतीस, राजस्थान में इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना की घोषणा किस बजट में की गई? तो बेटा 2022-23 के बजट में इसकी घोषणा हुई थी, तो 2022-23 2022-23 के बजट में इसकी घोषणा वो की गई थी। बेटा इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना है, ये राजस्थान सरकार की योजना है, ठीक है। मनरेगा की तर्ज पे ये योजना प्रारंभ की गई है, मनरेगा की तर्ज पे। कितने दिन का रोजगार की गारंटी है? तो 100 दिन का इसमें रोजगार रोजगार की गारंटी का प्रावधान किया गया है। इसको प्रारंभ कब किया गया है? तो 9 सितंबर 2022 से इस योजना को प्रारंभ कर दिया गया है। यह है राजस्थान में इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 30, 2021-22 में राजस्थान की जीडीपी में पर्यटन क्षेत्र का योगदान कितना प्रतिशत रहा है? बेटा 2021-22 में राजस्थान की जीडीपी में पर्यटन का योगदान आप देखें तो पर्यटन का योगदान 12% रहा है। राजस्थान की जीडीपी में पर्यटन की हिस्सेदारी आप देखते हैं तो राजस्थान की जीडीपी में पर्यटन की जो हिस्सेदारी है वो बेटा जी कितनी है? वो 12% हिस्सेदारी है। तो देखिएगा ये राजस्थान की आर्थिक समीक्षा 2021-22 से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण डाटा है उनको मैंने प्रश्नों के रूप में आपके सामने प्रस्तुत किया है। अब बेटा नेक्स्ट क्लास में अपन अगले किसी टॉपिक के प्रश्न लेकर के आपके सामने उपस्थित होने वाले हैं। तो आज के लिए बहुत बहुत आशीर्वाद, शुभकामनाएं, थैंक्स।